Prove that this side is equal to this side using the identity secant square theta is equal to 1 plus tan square theta. देखो ये देखने में आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड डिफिकल्ट लगता होगा, लेकिन उतना ही इजी क्वेश्चन है ये। अब ऐसे क्वेश्चंस को लेफ्ट साइड से स्टार्ट करना है या राइट साइड से स्टार्ट करना है, इसको देख के समझ में आ जाता है कि कैसे करना होता है। जनरली हम क्या करते हैं, जनरली हम क्या करते हैं कि उस साइड से चलते हैं जहाँ सीकेंट, टेन, कोटेंजेंट, कोसीकेंट वगैरह वाली टर्म्स हों, और वहाँ से चलते चलते हम साइन और कॉस की तरफ चल पड़ते हैं, ठीक है। लेकिन, लेकिन इस पर्टिकुलर केस में क्या है कि लेफ्ट साइड में न्यूमरेटर में तीन टर्म्स, डिनोमिनेटर में तीन टर्म्स और राइट साइड में सिर्फ एक और दो। तो तीन टर्म्स से एक टर्म या दो टर्म की तरफ जाना जो है ना वो ईजी होता है, रेदर देन कि दो टर्म से आप तीन टर्म्स की तरफ चलो, ठीक है। तो वो उसमें आपको मैनिपुलेशंस ज़्यादा करनी पड़ जाएंगी, तो इसमें मैनिपुलेशन की ज़्यादातर ज़रूरत होती नहीं है। तो हम लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब अगला स्टेप क्या होना चाहिए कि आप ये देखो कि इसको आपको किसके बराबर प्रूव करना है, उसमें कौन-कौन सी टर्म है। सीकेंट थीटा है, टेन थीटा है। तो सीकेंट थीटा क्या होता है, कॉस का इनवर्स, ठीक है। और टेन थीटा क्या होता है, साइन ओवर कॉस। तो अगर मैं इसको कॉस से डिवाइड कर दूं साइन को, तो साइन ओवर कॉस मुझे टेन देगा, ठीक है। कॉस ओवर कॉस मुझे वन देगा, कोई बात नहीं, और वन ओवर कॉस मुझे सीकेंट देगा। तो इससे मुझे समझ में आता है कि अगर मैं ऊपर और नीचे दोनों टर्म्स को cos थीटा से डिवाइड कर दूं तो मुझे सीकेंट थीटा की टर्म भी मिलेगी और टेन थीटा की टर्म भी मिलेगी, और फिर मैं उसको सॉल्व कर सकता हूँ। तो मैं यही करता हूँ सबसे पहले। तो मैंने ऊपर और नीचे अब इसको cos थीटा से डिवाइड करना है, तो इसका मतलब ये कितना बन जाएगा, sine theta divided by cos theta minus cos theta divided by cos theta plus one over cos theta. इस पूरी टर्म को, इस पूरी टर्म को मैंने cos थीटा से डिवाइड कर दिया, तो नीचे भी डिवाइड करना पड़ेगा, ऊपर नीचे cos थीटा से डिवाइड करूंगा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो नीचे हो जाएगा sine theta over cos theta plus cos theta over cos theta minus one over cos theta, right. अब cos थीटा के साथ cos थीटा कट गया, यहाँ cos थीटा के साथ cos थीटा कट गया, और ये मेरे पास क्या आ गया, sine theta over cos theta कितना हो गया, tan theta minus one plus one over cos कितना होता है, सीकेंट थीटा, ये आ गया, ठीक है। नीचे यहाँ पे भी मेरे पास कितना आ गया, टेन थीटा, यहाँ प्लस वन और माइनस ये भी कितना हो गया, सीकेंट थीटा, ठीक है, इतना आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके लिख लेता हूँ, ठीक है। मैं कुछ नहीं कर रहा, इसको सिर्फ रीअरेंज कर रहा हूँ कि टेन थीटा और उसके साथ सीकेंट थीटा की टर्म और बाद में माइनस वन, ठीक है, डिवाइडेड बाय इसी तरह से नीचे टेन थीटा minus secant theta और बाद में प्लस वन। अब देखो हमें ये बोला गया है, हमें ये आइडेंटिटी यूज़ करनी है secant square theta is equal to one plus tan square theta. इसका मतलब क्या है, देखो secant square theta is equal to one plus tan square theta का मतलब ये है कि secant square theta minus tan square theta is equal to one, ठीक है, ये वन के बराबर है। तो इसका मतलब अगर इस वन को मैं secant square theta minus tan square theta से रिप्लेस कर दूं तो कोई हर्ज तो नहीं है, यही वाली आइडेंटिटी यूज़ हो गई। ये मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि ये पूरा जो है ये है tan theta minus secant theta, और इसमें से भी मुझे tan theta minus secant theta मिल जाएगा, या कह लो secant theta minus tan theta मिल जाएगा, ठीक है। और फिर मैं उसको यूज़ कर सकता हूँ। कैसे, देखो इसको अब मैं लिख सकता हूँ, ऊपर वाली टर्म तो ऐसे ही लिख दो, डिवाइडेड बाय नीचे इसको चलो मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ ऐसे tan theta minus secant theta for clarity sake plus one की जगह अब मैं ये लिखता हूँ, ये हो गया मेरा secant square theta minus tan square theta. इसका मुझे फ़ायदा क्या है, इसको भी मैंने ब्रैकेट में डाल दिया। इसका फ़ायदा क्या है कि ये अब a square minus b square इस फॉर्म का है, a square minus b square, तो इसका मतलब इसको मैं a minus b into a plus b इस फॉर्म का लिख सकता हूँ। क्यों लिखना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे पता है ए माइनस बी इस फॉर्म से मुझे ये टर्म मिल जाएगी। कैसे, ये कितना हो गया मेरा, ऊपर जो है मैं उसको फिर से ऐसे लिख देता हूँ और नीचे मेरे पास क्या आ जाएगा, ये हो गया tan theta minus secant theta plus, इसको मैं लिख सकता हूँ secant theta minus tan theta multiplied by secant theta plus tan theta, right. कोई हर्ज तो नहीं है, a minus b into a plus b ये लिख दिया। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ और मेंशन कर देता हूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि नीचे वाला वन जो है उसी को ही आपको रिप्लेस करना है, ये जो ऊपर वाला वन है इसको भी आप रिप्लेस कर सकते हो। बस ये याद रखना कि इन दोनों में से सिर्फ किसी एक वन को आपको secant square theta minus tan square theta से रिप्लेस करना है। आंसर दोनों तरीकों से आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं। देखो ऊपर वाली टर्म को तो मैं छेड़ ही नहीं रहा, उसको तो मैं जैसी है एज इज़ वैसे का वैसा ही रख रहा हूँ, डिवाइडेड बाय, अब यहाँ पे tan theta minus secant theta, यहाँ पे secant theta minus tan theta, तो अगर मैं इसमें से माइनस कॉमन निकाल लूँ, नीचे वाली टर्म में से माइनस कॉमन निकाल लूँ, तो ये अंदर कितना आ जाएगा, secant theta minus tan theta आ जाएगा ये भी, ठीक है, ये भी secant theta minus tan theta हो गया, माइनस बाहर निकाला तो क्यों, क्योंकि यहाँ पे secant theta minus tan theta था तो इसलिए मैंने इसको भी secant theta minus tan theta बना लिया। तो यहाँ जो है इसको मैं एज इज लिख देता हूँ अब।
तो अब नीचे मेरे पास मुझे पता है कि secant theta minus tan theta common है, तो मैं ऊपर तो जो है उसको फिर से वैसे लिखता हूँ, और नीचे जो मेरे पास कॉमन है वो क्या है, secant theta minus tan theta. ये मैंने कॉमन निकाल लिया बाहर, तो अंदर क्या बच गया, यहाँ से बचेगा माइनस वन, ठीक है, यहाँ से माइनस वन बचा, और यहाँ से क्या बचेगा, secant theta plus tan theta, secant theta plus tan theta. तो यानी कि अगर इसको आप ध्यान से देखो तो ये टर्म और ये टर्म ऊपर वाली ये बराबर है, तो ये मैं ऊपर वाली टर्म तो ऐसे लिख देता हूँ, tan theta plus secant theta minus one, bracket में भी डाल लो इसको, थोड़ी क्लैरिटी हो जाती है। और नीचे हो गया मेरे पास secant theta minus tan theta into, इसको भी बिल्कुल वैसा ही लिख लेता हूँ एक बार, tan theta plus secant theta minus one, कोई हर्ज तो नहीं है, ठीक है। तो अब ये पूरी टर्म इसके साथ कट गई, तो बचा क्या मेरे पास, one over secant theta minus tan theta, और यही मुझे प्रूव करना था, यही मेरी राइट हैंड साइड थी। This is equal to right hand side, hence proved, right. अब देखो, अब मुझे पता है कि इसमें कई बार कन्फ्यूजन हो जाती है कि आपको याद नहीं रहता कि ये प्लस वन जो यहाँ पे था इसको हमने secant square theta minus tan square theta लिखना था। तो इसको करने का ना एक तरीका और भी है, मैं आपको थोड़ा सा हिंट देता हूँ, आप उसको ना खुद ट्राई करके देखना। अब यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ, मैं हिंट आपको देता हूँ कि आप क्या कर सकते हो इस पर्टिकुलर स्टेप के बाद। ऊपर और नीचे आप ये देखो कि कौन सी दो टर्म्स हैं जो कॉमन हो सकती हैं एक जैसी, वो क्या है, tan थीटा, और इसमें से अगर मैं माइनस कॉमन निकाल लूँ तो अंदर बच जाएगा one minus secant theta, right, divided by यहाँ नीचे tan थीटा प्लस ब्रैकेट में वन माइनस सीकेंट थीटा। तो अब आप देखो ऊपर और नीचे सिमिलर टर्म हो गई, सिर्फ बीच में साइन चेंज्ड है, tan थीटा और वन माइनस सीकेंट थीटा। अब अगर आप इसी को, ये जो पूरी टर्म है मैं इसको दोबारा लिख देता हूँ, अब इसको अगर आप जो भी नीचे मेरे पास पूरी टर्म है उसके कॉन्जुगेट यानी कि बीच में से साइन चेंज करके मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो जाएगा tan theta minus one minus secant theta divided by tan theta minus one minus secant theta. इसी से मल्टीप्लाई और इसी से डिवाइड करूंगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और अब ऊपर a minus b whole square का फार्मूला बन गया, ये a हो गया, ये b हो गया, ऊपर a minus b whole square का फार्मूला बन गया और नीचे a plus b into a minus b, ये पूरी टर्म इसके साथ मल्टीप्लाई हो रही है, तो ये a plus b into a minus b, तो ये a square minus b square का फार्मूला बन गया। तो इनको जब आप फर्दर सॉल्व करोगे तो इसी आइडेंटिटी को यूज़ करके बड़े ही आराम से आप राइट हैंड साइड तक पहुंच सकते हो, राइट। तो ये तरीका आप खुद करके देखना। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.